स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल आटो पोर्टल पे और आज इस वीडियो रिव्यू में हम बात करेंगे TVS की लेडिस मोडर साइकल TVS Radeon के बारे में हम आपको इस अर्बन कम्यूटर के लुक्स, एंजिन, परफॉर्मेंस, राइड कॉलिटी, कमफर्ट और प्रैसिंग के बारे में जानकारी देंगे यह रिव्यू शुरू करने से पहले आपसे मैं एक रिक्वेस्ट करना चाहूंगा आटो पोर्टल को ट्विटर और इंस्साग्राम पे फॉलो करना ना भूलें इसकी डीटेल्स दिस्क्रिप्शन और स्क्रीन पे मौजूद है थैंक्स पर वॉच्चिंग अब बात करते हैं टेल सेक्षन की टेल लाम्प और साइड इंटिकेटर्स में टीविएस ने हेलोजन बल भी दिये हैं यहां आपको एक छोटा लगेज रैक दी मिलता है टीविएस रेडियोन चार कलर स्क्रीम में अवेलिबल है वाइड, ब्लाक, पर्पल और बेज टीविएस रेडियोन में 110 सिसी का सिंगल सिलेंडर डूरा लाइफ एंजन लगा हुआ है यह एंजन 8.2 बहप और 8.7 न्यूट्रमिक्टर का पीक टॉक बनाता है टीविएस ने इस बाइक में 4-speed gearbox दिया है हाला कि इसका fuel tank सिर्फ 10 लिटर का है पर रेडियोन की mileage लगभग 70 kmpl की है जो लंबी दूरी तय करने के लिए काफी है रेडियोन में 18 इंच के alloy wheel लगे हुए है जिसमें टीविएस डूरा grip tubeless tire मिलता है टीविएस ने रेडियोन में drum brakes ही दिये है पर इसकी synchronized braking technology एक अच्छा confidence देती है इस bike के front में telescopic suspension मिलते है और rear suspension की जिम्मदारी twin shock absorbers को दी गई है जो 6 step adjustable preload setting के साथ आते है टीविएस रेडियोन का instrument cluster भी शानदार दिखता है यह car inspired twin pod instrument cluster है जिसके बीच में TVS का logo है यह instrument cluster odometer, speedometer और fuel meter जैसी जानकारी देता है साथ ही neutral indicator, engine malfunction, high beam, low beam और side indicator जैसी information भी देता है इसमें gear position indicator नहीं है पर इसकी gear shifting काफी smooth है और gear ढूंडे में कोई परिशानी नहीं होती है TVS Radeon में एक USB charging port दिया हुआ है जो इस segment की किसी और bike में नहीं मिलता इसकी seat काफी अच्छी दिखती है और comfortable भी है suspension setup अच्छा है और आपकी lower back को कोई problem नहीं होगी इसका curve weight सिर्फ 112 kg है Radeon का ground clearance 180 mm का है जिससे city commute में rider को कोई तकलीफ नहीं होगी सबसे खास बात Radeon की fit and finish है जो सब को पसंद आएगी Mid-Level motorcycle segment में अपनी धाग जमाने के बाद TVS का focus अब commuter segment पे है और वो एक एक करके नए models बाजार में उतारती जा रही है Radeon की एक showroom कीमत 49,780 रुपय है और इसे urban commute और comfort को ध्यान में रख के बनाया गया है ऐसे price point पे ये bike काफी किफायती लगती है TVS Radeon अपने fresh looks, better performance और कम कीमत के दम पर अपने rivals को एक अच्छी टकर देती है और साथ ही ये एक अच्छी value for money product भी साबित होती है आज के review में इतना ही, goodbye for now and write safe